पच्चो का एक बहुत नॉर्मल सा प्रशन होता है कि हमें MA करना चीए या फिर BA करना चीए किसमें future ज्यादा से क्या और है तो कभी भी admission लेने के पहले इसके बारे में सोचना बहुत जरूरी होता है कि आपको इल्मे से क्या करना चीए ऐसा ने अपने admission ले लिया आपको पता ही नहीं कि future में आपको करना क्या है तो कोई भी course या कोई भी degree लेने से पहले एक बार जरूर सोचिए कि इस जो degree को आप ले रहे हो इसका क्या फायदा आपको future में होने वाला है और ऐसा तो नहीं कि आपको career कहीं और अपना देख रहे हैं और degree आपने कोई और ले ली तो फिर future में दोनों link नहीं होंगी आपको problem होगी तो कभी भी जब आप MA करने वाले या फिर B.A.D. करने वाले हैं आपके मन में कुछ सवाल आने चाहिए पहला तो यह है कि आप अपना career कहां देख रहे हैं जैसे मान लीजिए अगर आप assistant professor के लिए देख रहे हैं अगर आप assistant professor के लिए अपना career देख रहे हैं तो वहाँ पर B.A.D. करने की आपको कोई ज़रुवत नहीं है आपने normal graduation किया आप PG कर लीजिए, post graduation कर लीजिए उसमें आप MA कर लीजिए, MSC कर लीजिए, MCOM कर लीजिए जिस type का course आपने graduation में किया हुआ है science, art, commerce का वैसे ही आप आगे master degree में कर लीजिए तो उससे क्या होता है कि आपका एक रास्ता तयार हो जाता है assistant professor बनने के लिए बीच में जैसे आपने MA admission लिया, आप आराम से net exam दीजिए, net exam में अगर आप qualify कर लेते हैं तो आप eligible हो जाते हैं, आगे assistant professor बनने के लिए तो अगर आप चाहते हैं assistant professor बनना, तो आपके लिए MA जादा better है, beard की अपेच्चा क्योंकि beard आपको assistant professor बनने की आजादी नहीं प्रदान करता है लेकिन अगर आप assistant professor के अलामा, ऐसे job को target करना चाहते हैं जो MA के basis पे हो, जिसमें PG मांगता हो, तो भी आपके लिए MA जादा best है लेकिन अगर आप चाहते हैं teacher बनना, वो भी upper primary में या फिर आप TGT देना चाहते हैं, आप PGT देना चाहते हैं उस case में अगर आप MA करते हैं, तो आपके लिए जादा अलाबदायक नहीं होगा मैं आपको बता देता हूँ, जैसे मां लीजे, अगर आप upper primary teacher बनना चाहते हैं तो इस case में आपको करना चाहिए beard क्योंकि MA करने के बाद आप upper primary teacher नहीं बन सकते तो सामान से बात है कि यहाँ पर beard ही आपकी help करेगा इसके अलाबा अगर आप TGT देना चाहते हैं TGT का मतलब होता है trained graduate teacher तो अगर आप TGT देना चाहते हैं और high school के teacher बनना चाहते हैं तो इसके लिए भी आपको करना पड़ेगा beard अगर आप MA करेंगे तो यहाँ आपके लिए कोई मतलब नहीं MA का आपको करना पड़ेगा beard लेकिन अगर आप PGT देना चाहते हैं PGT का full farm होता है post graduate teacher यानि intermediate के अगर आप teacher बनना चाहते हैं तो इसके लिए आपको beard भी करना पड़ेगा और MA भी करना पड़ेगा ठीक है तो PGT के लिए आपको MA भी करना पड़ेगा और beard भी करना पड़ेगा क्योंकि maximum जगा पर MA के साथ beard मांगा ही जाता है तो इस तरीके से आपको decide करना क्या है अगर आपको यहीं नहीं पता आपको करना क्या है तो आप side decision नहीं ले सकते तो इसलिए आपको यह पता होना चाहिए कि आपको future में करना क्या है तो यहाँ पर मैंने बताया कि अगर आपको upper primary और TGT देखनी है तो आप normally beard कर लीजी आपके लिए best है या फिर आपको normal teaching में career बनाना है किसी private college school में तो भी आपके लिए best है लेकिन अगर आपको career बनाना है assistant professor बनना है PGT देना है तो आपके लिए MA ज़रूरी है अगर आपको सिर्फ PGT देना है तो आपको MA के साथ BA भी चाहिए लेकिन अगर आपको assistant professor बनना है तो BA की कोई requirement आपके लिए नहीं होती है सिर्फ MA के requirement होती है इसके बिहाब पे आप आराम से assistant professor बन सकते हैं तो इस वीडियो में आपको समझ आया होगा कि आपको MA करना चाहिए या फिर आपको BA करना चाहिए आपके लिए क्या ज़्यादा better हो सकता है अच्छी लगी हो तो like and share जरूर करिएगा चाहिए